गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I am very sure बेहतरीन होंगे और आखिरी के 20 दिन अब एग्जाम के लिए बचे हैं, ठीक है। सो बच्चों, एक जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम, मतलब मुझे दिन में 25 से 30 मैसेज आते हैं कि सर हमें ना कुछ याद नहीं रहता। सो भाई साहब, अगर कुछ भी याद नहीं रहता तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि आपका जो दिमाग है ना वो बहुत ज़्यादा डर रहा है एग्जाम से। ये मैं आपको एक ही चीज़ बता दूं बच्चों, एग्जामिनेशन हॉल के बाहर तक भी अगर आप जाएंगे तो भी आपके मन में यही सवाल आने वाला है यार कि मुझे ना कुछ भी याद नहीं है। और मैं प्रैक्टिकली बोलूं बच्चों, अगर आप याद करने की सो-, अगर आप इस नीयत से एग्ज़ाम में जा रहे हैं कि मुझे चीज़ें you know, आ, दिमाग में पूरी याद है बच्चों, 1100 पेज का, हज़ार ग्यारह सौ पेज का कंपनी लॉ का मॉडल है, 600-700 पेज का आपका या 500 पेज का आपका जे आई जी एल का मॉडल है, इतना सारा चीज़ें आपको याद कैसे रहेंगी मुझे बताइए। सो, वो आपका दिमाग का एक डर है कि मुझे चीज़ें याद नहीं है, और प्रैक्टिकली देखा जाए तो चीज़ें याद रह ही नहीं सकती, चीज़ें दिमाग में रिटेन्ड रहती हैं, रिटेन्ड, और एग्ज़ाम के टाइम पे बराबर दिमाग उन चीज़ों को एग्ज़ाम में री-, रिक्रिएट करता है, आपको वो चीज़ें दिमाग में आएंगी। So at this point of time ये सोचना कि यार मुझे याद नहीं आ रहा है, बहुत ज़्यादा चीज़ें डिफ़िकल्ट लग रही हैं, मेरे ख्याल से मतलब अगर आप ये सोच रहे हैं तो सिर्फ आप अपने आप को हर एक सेकेंड और ज़्यादा डिमोटिवेट कर रहे हैं। So at this point of time आपके पास टाइम ही नहीं होना चाहिए कि कुछ भी सोचने का यार। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे तो आपको सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ आपको मेहनत करनी है, रीड करते जाइए। मैं बोल रहा हूँ ना, company law, S B I L, S B C, C M S L, S L C M, जो भी है, आप जब एग्ज़ाम सेंटर में जाएं तो एग्ज़ाम सेंटर में जाने के पहले कम से कम आपके 100 से 150 क्वेश्चन लिखे हुए होने चाहिए, तो आपकी क्वेश्चन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी, नंबर 1। और नंबर 2, आपका हर एक चीज़, हर एक मतलब जिस जो भी आप नोट से पढ़ रहे हैं, आप आई सी एस आई की मॉड्यूल से पढ़ रहे हैं, कहीं से ही पढ़ रहे हैं, कम से कम 4 से 5 रीडिंग उन चीज़ों की हो जानी चाहिए। And then you would see कि यार मतलब एग्जाम में जो भी आएगा आप खुद बोलेंगे कि दुष्यंत सर आप बिल्कुल सही बोलते थे कि यार ये सब चीज़ें ना फालतू के लोड लेने वाली हैं, रट्टा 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 नहीं करना, ठीक है आपको। क्योंकि देखो बच्चों, मैं आपको एक ही चीज़ बोलता हूँ, एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा कि प्रॉक्सी 72 आवर्स पहले जमा कराई है शेयर होल्डर ने मीटिंग के, क्या उसको कंपनी एक्सेप्ट, एक्सेप्ट करेगी नहीं करेगी? अगर कंपनी ने आर्टिकल में 48 आवर्स से ज़्यादा का टाइम डाला है तो क्या होगा? मतलब आपको प्रोविजन, आपसे पूछेंगे कि एक बंदा मैक्सिमम कितने बंदे, मिस्टर श्याम है वो एक ऐसे बंदे के प्रॉक्सी बने हैं जिसके पास 12% शेयर है, क्या वो सही है उसका प्रॉक्सी बनना? और अगर वो उसका प्रॉक्सी है तो क्या वो किसी दूसरे का प्रॉक्सी बन सकता है? सब्सटीट्यूटेड सर्विस ऑफ समन, राम को भेज, राम को समन भेजा नहीं मिला और गवर्नमेंट सोच रही है या कोर्ट सोच रहा है कि अब उसको सब्सटीट्यूटेड सर्विस ऑफ समन भेजें तो कैसे भेजें, ठीक है। नॉमिनेशन एंड रेम्यूनरेशन कमेटी का कॉम्पोजिशन, हाँ अब ये कुछ क्वेश्चन हैं जहाँ पे आपको चीज़ें दिमाग में आनी चाहिए। भाई कमेटी की कॉम्पोजिशन, तो आप उसका प्रॉपर एक चार्ट बना लीजिए, या आप जिस नोट से पढ़ रहे हैं उसमें चार्ट बना होगा, आप उसको बार बार देखिए, ठीक है। तो बच्चों ये चीज़ याद रखिए, बस लोड मत लीजिए इस टाइम पे। अगर आप ये सोचने में वक्त ज़ाया करेंगे कि मुझे कुछ याद नहीं है यार, मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है बच्चों। चीज़ें आप रीड करिए। मैंने इतने सारे रैंकर्स का इंटरव्यू लिया है, टॉपर्स का इंटरव्यू लिया है, एंड एवरीवन सेज कि सर हम रट्टा नहीं मारते। दो ही चीज़ें याद रखिए, एक राइटिंग प्रैक्टिस पे फोकस रखिए और दूसरा रीडिंग पे फोकस रखिए, ठीक है। तो जितना ज़्यादा, और रीडिंग जब, जब मैं कहूँ, आपको पता है कौन दिमाग में रीडिंग रिटेन्ड कब होती है? नंबर वन, जब वो पूरे कंसंट्रेशन के साथ की जाए, और नंबर टू, बताइए नंबर टू क्या है? नंबर टू, जब आपने, जब आपने उस चीज़ को एकदम दिल से पढ़ा है, मतलब कंसंट्रेशन तो है ही, बट आपने होल हार्टेडली उस चीज़ को पढ़ा है, आप देखिए चीज़ें दिमाग में आपके रिटेन रहेंगी। सो प्लीज़ बच्चों, लास्ट ट्वेंटी डेज हैं, हिम्मत नहीं हारिए, लगे रहिए और रीडिंग पे फोकस करते रहिए। मल्टीपल टाइम्स आप चीज़ों को रीड कीजिए। Love you so much, God bless you बच्चों।